हेलो दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस चैनल पर। आज के इस वीडियो के अंदर हम जिस शेयर के बारे में बात करने वाले हैं वो है NHPC। इस शेयर के बारे में बात हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हमारे एक प्यारे सब्सक्राइबर का कमेंट आया था अर्कदीप का कि सर प्लीज़ कवर कीजिए NHPC। ये क्यों शेयर कवर करने वाला हूं मैं, उसके रीज़न बता देता हूं और आप क्यों इंटरेस्टेड हो सकते हैं, आपको इसमें क्या-क्या देखने को मिलेगा। तो एनालिसिस करेंगे, प्रोज और कॉन्स की बात भी हम करेंगे, बट सब कुछ करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं बता दूं, अगर आप लॉन्ग टर्म पर्पज़ के लिए इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि आपको डिविडेंड भी मिले और आपको कैपिटल गेन भी मिले और आपका पैसा सिक्योर रहे, ये अगर सब चाहते हैं तो इस शेयर को एनालिसिस करना चाहिए और आपको इस शेयर के अंदर इन्वेस्ट भी कर देना चाहिए। लेकिन करने से पहले एक बार अच्छे से समझना भी चाहिए कि इसमें रिस्क भी क्या है, क्या-क्या चीज़ें और हो सकती है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, एक एक करके मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले हम चलते हैं यहाँ पर और हम देख लेते हैं गूगल पे, NSE की वेबसाइट पे अगर पता चलेगा यहाँ पर कि इसकी प्राइस क्या चल रही है, तो अभी 43 रुपीज़ के आसपास चल रहा है ये। ओके, 5 डे के देख, अंदर देखेंगे तो आपको लगभग उसी रेंज में है। 1 मंथ का देखेंगे आप तो थोड़ा सा ऊपर था और 6 मंथ का देखेंगे तो लगभग चौबीस रुप-, चौबीस परसेंट रिटर्न दे चुका है। तो 24% रिटर्न अच्छा है इस कंपनी में, क्योंकि इसमें केवल कैपिटल गेन ही नहीं मिलता है, डिविडेंड भी मिलता है। ओके, तो वो भी है। और अगर आप मैक्सिमम लगाएं यहाँ पर, ठीक है, तो यहाँ 2009 के आसपास ये कंपनी आई थी, 35 रुपये के आसपास चल रहा था, अभी आपको लगभग ये 43 रुपये के आसपास चल रहा है, 47 के आसपास इसका हाई है। ठीक है, ओके, अब क्यों इन्वेस्ट करना चाहिए इसके अंदर, क्योंकि इतना कुछ फ्लक्चुएशन तो है नहीं। तो आइए हम स्क्रीनर पे चलते हैं। अच्छी वेबसाइट है ये स्क्रीनर, यहाँ पर आप किसी भी स्टॉक का, आ, सारी इन्फॉर्मेशन, फाइनेंशियल्स वगैरह आपको अच्छे से मिल जाते हैं। तो आप चाहे तो खुद भी यहाँ पर कई कंपनीज का एनालिसिस कर सकते हैं। सिंपली देखिए, मार्केट कैपिटलाइजेशन तैंतालीस हज़ार दो सौ चौरानवे करोड़ का है, तो अच्छा खासा मार्केट कैपिटलाइजेशन है। करंट प्राइस आपको 43 के आसपास मिल रही है, लेकिन अच्छी बात यह है कि ये बुक वैल्यू जो है वो 36 है, तो बुक वैल्यू के करीब है, इसीलिए आपको पी भी कम मिलेगा। ऐसी कंपनी का पी वैसे भी कम होता है गवर्नमेंट के अंदर, क्योंकि लोग यहाँ पर कैपिटल गेन के लिए लोग नहीं जाते हैं, यानी कि लोग ऐसा नहीं सोचते हैं, क्योंकि ये कंपनी कभी भी ऐसा नहीं होता है कि अभी जैसे 43 पे मिल रहा है तो एक दो साल के अंदर आपको ये 200-400 रुपये शेयर चला जाएगा, ऐसा नहीं होता है। तो इसीलिए लोग इसमें ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं करते हैं। हाँ, इसमें जो इन्वेस्ट किया जाता है वो किया जाता है इसके लिए, डिविडेंड के लिए और सेफ्टी के लिए। एक तो आपका पैसा सेफ रहता है, आपको डिविडेंड भी मिलता है, और इसके अलावा अगर कंपनी अच्छे रिजल्ट डिक्लेयर कर दी तो फिर हो सकता है शेयर प्राइस भी जो है बाउंस कर जाए और भाग जाए और आपको कैपिटल गेन हासिल करने का भी जो है मौका मिलता है, डिविडेंड भी मिलता है, पैसा भी सेफ रहता है। तो उस हिसाब से मैंने आपको पहले ही बताया, फेस वैल्यू दस रुपये के आसपास है, आर ओ ई दस पॉइंट चार है, आर ओ सी छः पॉइंट पाँच है और इंडस्ट्री पी ऐसी कंपनीज का इक्कीस रहता है। डेप्ट अच्छे खासे हैं, पच्चीस हज़ार नौ सौ पचपन करोड़ के डेप्ट है, लेकिन बुक वैल्यू फिर भी छत्तीस रुपये आ रही है, क्योंकि खूब सारी लैंड एंड बिल्डिंग इनके पास पड़ी है, खूब सारे रिजर्व्स इनके पास में पड़ा है, तो ये डेप्ट इतना मायने नहीं रखता है, लेकिन फिर भी डेप्ट है। प्रमोटर होल्डिंग 71% के पास में और 71% प्रमोटर होल्डिंग जो है वो सारी की सारी गवर्नमेंट के पास में, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में। ओके, सेल आपको यहाँ कम दिख रही होगी एवरेज, और प्रॉफिट आपको 14.7% दिख रहा होगा। उसका रीज़न ये है कि सेल वगैरह इतनी कम क्यों ग्रोथ दिखा रहा है, उसका रीज़न मैं आपको यहाँ बताता हूँ। ये कंपनी क्या करती है, हाइड्रो इलेक्ट्रॉनिक जनरेशन कंपनी है, यानी कि बड़े-बड़े हाइड्रो इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स प्रोजेक्ट्स बनाती है जिससे कि इलेक्ट्रिसिटी पैदा की जा सके। ठीक है, मैं आपको इसकी वेबसाइट पे पहले जल्दी जाता हूँ, आपको आइडिया लग जाएगा कंपनी करती क्या है। ये देखिए, ये हाइड्रो इलेक्ट्रॉनिक्स जो प्रोजेक्ट है वो करती है कंप्लीट, है ना, इससे बिजली पैदा होती है। और ये केवल सेंट्रल के लिए नहीं करती है, अलग-अलग स्टेट गवर्नमेंट के लिए भी करती है। आगे मैं आगे आपको बताऊंगा, जितने भी स्टेट गवर्नमेंट है उनके लिए भी ये ऐसे प्रोजेक्ट बना बना के देती है। ठीक है, यहाँ पर पूछ रहा है भैया आपको इंग्लिश में जाना है हिंदी में, तो मैंने इंग्लिश क्लिक किया है तो ये वेबसाइट अब पूरी की पूरी इंग्लिश में खुल जाएगी। आप चाहे तो हिंदी में भी खोल सकते हैं इसको। ठीक है, ओके, आ, ये इसका कुछ, ये देखिए, ये आपको दिख रहा है यहाँ पर। तो ऐसे प्रोजेक्ट्स जो है ये कंपनी बनाती है। ओके, हम आ जाते हैं फटाफट से, थोड़ा सा यहाँ पर देख लीजिए आप, ये बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट, अभी इसके बहुत सारे प्रोजेक्ट रनिंग में भी हैं जिनकी रेवेन्यू अभी डिक्लेयर होगी उनकी, तो है ना, जैसे जैसे प्रोजेक्ट पूरे होंगे, कंस्ट्रक्शन में ऐसे ही होता है ना, जैसे जैसे प्रोजेक्ट पूरे होते हैं तो रेवेन्यू रिकॉग्नाइज हो जाती है, फिर उसको बुक्स ऑफ अकाउंट्स के अंदर शो किया जाता है। तो तीन चार प्रोजेक्ट इसके रनिंग के अंदर है, कोई 2024 में कंप्लीट होगा, 2025 में कंप्लीट होगा, 2023 में कुछ कंप्लीट होगा, तो रेवेन्यू कंटिन्यू इंक्रीज होगी, ऐसी संभावना है। आइए वहाँ पर स्क्रीनर पे चलते हैं। अगर आप चाहें तो इस वेबसाइट पे भी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन खुद की वेबसाइट पे भी ले सकते हैं, लेकिन मैं आपको यहाँ पर की पॉइंट्स बता देता हूँ। देखिए यहाँ पर की पॉइंट्स में जाएंगे ना, स्क्रीनर बहुत अच्छा चीज़ ये प्रोवाइड कराता है। तो ये बता रहा है कि प्रोजेक्ट एंड पावर कैपेसिटी जो है इस कंपनी की बहुत ज़्यादा है और 24 पावर स्टेशन है अक्रॉस 13 स्टेट के अंदर, मतलब 13 राज्यों में इसके 24 पावर स्टेशन हैं। ओके, और जो टोटल हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी बनाई जाती है उस कैपेसिटी जो इंडिया की, उसमें 15% जो योगदान है, कंट्रीब्यूट है, वो इन्होंने करके दिया हुआ है, मतलब इन्होंने ऐसी कैपेसिटी इंस्टॉल करके दे रखी है।
इस कंपनी ने, ठीक है। प्रोजेक्ट अंडर कंस्ट्रक्शन है, मैंने पहले बोला आपको कि बहुत सारे प्रोजेक्ट जो वो अंडर कंस्ट्रक्शन है और वो पूरे होंगे तो रेवेन्यू भी रिकॉग्नाइज होगी, तो प्रॉफिट भी बढ़ेगा और सेल्स भी बढ़ेगी, ठीक है। क्योंकि ऐसा नहीं है ना कि प्रोजेक्ट बहुत सारे प्रोजेक्ट ले लिए, ऐसा तो होगा नहीं। कंपनी तीन चार प्रोजेक्ट लेती है और ऐसा तो है नहीं कि अगले दिन एक साल में बन के तैयार हो जाएंगे, उनको बनने में तीन चार साल लगते हैं। तो इस कंपनी की ग्रोथ आपको साल दर साल ज़्यादा नहीं मिलेगी, लेकिन तीन चार साल तक आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपको अच्छी खासी ग्रोथ मिलेगी, अच्छा खासा डिविडेंड भी मिलेगा और अच्छा खासा आपको कैपिटल गेन भी मिलेगा। तो लॉन्ग टर्म पर्पज पाँच से दस साल के लिए पैसा लगाना चाहते हो तो इस कंपनी में इन्वेस्ट कर दो, कैपिटल गेन भी मिल जाएगा और हर साल आपको डिविडेंड भी मिलेगा। ओके, तो यहाँ पर देखिए आप फाइनेंशियल ईयर 2023 के अंदर 2000 एम डब्ल्यू प्रोजेक्ट जो है वो कमीशन करेंगे और 2024 में कंप्लीट होने के चांसेस है। प्रोजेक्ट अंडर क्लियरेंस भी हैं, कुछ प्रोजेक्ट है जो अब क्लियरेंस के करीब पहुंच गए हैं। ऐसे चार स्टैंड अलोन प्रोजेक्ट है इस कंपनी ने खुद ने बनाए हैं, एक इसके जॉइंट वेंचर ने बनाया है, एक इसकी सब्सिडरी कंपनी ने बनाए हैं। तो टोटल छः प्रोजेक्ट हैं एज ऑफ मार्च 2022 के अंदर जो कंप्लीट होंगे। ओके, एमओयू और पीपीए और एलओआई ये तीन जो प्रोजेक्ट्स हैं ये भी चल रहे हैं जम्मू एंड कश्मीर में, ओडिशा में, है ना, और एक और था। तो ये तीन चार प्रोजेक्ट जो हैं green energy development corporation of Odisha limited उनका एक प्रोजेक्ट कंप्लीट कर रहे हैं। एक Jammu and Kashmir state of power development corporation limited उनका एक प्रोजेक्ट का काम चल रहा है, वो भी इस कंपनी ने लिया है। तो और स्टेट ऑफ राजस्थान, राजस्थान के अंदर भी ये प्रोजेक्ट कंप्लीट करेंगे फरवरी 2022 के अंदर। Jaipur for development 10,000 M W renewable energy project इन्होंने लिया है जो आने वाले टाइम में कंप्लीट होगा। और इसके अलावा आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट जो है उससे सेवन पंप्ड स्टोरेज प्रोजेक्ट भी इनको मिले हैं। तो बहुत सारे प्रोजेक्ट इसके पास में हैं, काम की कोई कमी नहीं है। तो why not we invested in this this type of companies, है ना, क्योंकि इनमें सेफ इन्वेस्टमेंट होगा, डिविडेंड भी मिलेगा और कैपिटल गेन मिलने के भी चांसेस रहते हैं। और प्रोजेक्ट्स ये कंपनी बहुत सारे ले रखे हैं जो आने वाले टाइम में पूरे करेगी। मर्जर एंड एक्विजिशन भी कर रखा है काफ़ी सारी कंपनी के, और फंड रेज किया है इन्होंने 2500 करोड़ का long term from long term loan from bank 1016 crore का under asset financial new project, ताकि न्यू प्रोजेक्ट को जो है काम उस पर पैसा लगाया जा सके। रिसीवेबल्स भी हैं इसके, और फाइव डेप्ट्स इंक्लूड, चार पांच डेटर है जो जिनसे ये कंपनी पैसा मांगती है। इसमें पीडीडी एंड जम्मू कश्मीर से तीस परसेंट और जितने भी इनके डेप्ट हैं ना, और V B S E D C L चौदह percent, U P C L पच्चीस percent, P S P C L दस परसेंट और छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट से साढ़े तीन परसेंट टोटल डेप्ट का यहाँ दे रखा है। भी किन किन से, मतलब स्टेट गवर्नमेंट से बड़े बड़े प्रोजेक्ट लेती है तो प्रॉफिट भी बड़ा बड़ा होगा। ओके, चलिए हम आ जाते हैं यहाँ पर। अब थोड़ा सा हम इसका क्वार्टरली रिजल्ट देख लेंगे।
मैंने बोला ना ये प्रोजेक्ट पूरा करने में तीन से चार साल लगते हैं, तो इसकी ग्रोथ भी आपको तीन से चार साल में ज़्यादा दिखेगी, है ना। तो क्वार्टरली आप देखेंगे तो ठीक है, थोड़ा बहुत आपको अंतर दिखेगा, ज़्यादा नहीं दिखेगा, इसलिए मैं आपको सीधा P&L दिखाऊंगा ईयरली। अब ईयरली मैंने बोला ना तीन साल, तो देखिए 2011 छोड़ो, 12 छोड़ो, 13 छोड़ो, 14 में देखो 7,300, तो 5,144 करोड़ से कितना हो गया 7,390 करोड़। फिर आप एक दो तीन साल छोड़ के देखेंगे तो 8,000, फिर देखिए 10,000, अभी थोड़ा सा नीचे आया क्योंकि बहुत सारे प्रोजेक्ट्स कंप्लीट होने वाले हैं, वो होंगे तो फिर ये कंपनी अच्छा आने वाले दो क्वार्टर के अंदर या आने वाले एक साल के अंदर अच्छा आ, सेल्स जो है वो डिक्लेयर करेगी, और अच्छा सेल्स डिक्लेयर करेगी तो प्रॉफिट भी अच्छा होगा। वैसे आपका ध्यान यहाँ ज़्यादा आना चाहिए इस टाइप की कंपनीज के अंदर, कहाँ पर वो है डिविडेंड पे आउट। कंपनी पहले डिविडेंड पे आउट करती थी बत्तीस परसेंट, अट्ठाईस परसेंट, लेकिन अभी आप देखेंगे ना, देखिए इक्यासी परसेंट भी इसने डिविडेंड पे आउट दे रखा है। इक्यासी परसेंट जितना कमाया उसका प्रॉफिट हुआ उसका इक्यासी परसेंट डिविडेंड दे दिया। ये देखो इकसठ परसेंट, सत्तावन परसेंट, छप्पन परसेंट, बावन परसेंट, लगभग अगर एवरेज देखा जाए ना तो पचास परसेंट से ऊपर ही डिविडेंड पे आउट है। मान लेते हैं अगर किसी कंपनी को आने वाले टाइम में, अभी देखिए लगभग तीन रुपये पचास पैसे है ना, नेक्स्ट ईयर मान लेते हैं, एज्यूम कर लेते हैं चार रुपये का अगर ईपीएस निकलता है, अर्निंग पर शेयर निकलता है, तो उसका फिफ्टी परसेंट यानी पर शेयर दो रुपये ये डिविडेंड दे देगी। और अगर ईपीएस बढ़ता जाएगा तो डिविडेंड भी रुपीज़ के हिसाब से भी बढ़ता जाएगा, और इतना शेयर महंगा भी नहीं है, तैंतालीस रुपये का तो शेयर मिल रहा है ना। ओके, एक हज़ार शेयर लेते हैं आप तो तैंतालीस हज़ार रुपये लगने हैं और दो रुपये डिविडेंड मिलता है तो आप देख लीजिए। तो ठीक है, लॉन्ग टर्म पर्पज़ के लिए आप कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा क्वांटिटी में शेयर उठाते हैं दस बीस हज़ार रुपये तो फिर आपको अच्छा खासा डिविडेंड यहाँ पर मिलेगा। खैर हम आ जाते हैं यहाँ पर कैपिटल के अंदर, शेयर कैपिटल है, रिजर्व्स भी बहुत सारे हैं, छब्बीस हज़ार करोड़ के लगभग रिजर्व्स दिख रहे हैं आपको। बोरोविंग जो है वो लॉन्ग टर्म है, लेकिन बोरोविंग को इग्नोर इसलिए कर सकते हैं क्योंकि ऐसी कंपनी में बोरोविंग तो होगी, क्योंकि इतने बड़े प्रोजेक्ट्स कंप्लीट करने के लिए लोन तो लेना पड़ता है। ओके ठीक है, लेकिन बोरोविंग है, हाँ है ना, अच्छी खासी है बोरोविंग। ओके, छब्बीस हज़ार करोड़ की लगभग बोरोविंग है। लेकिन फिक्स एसेट्स में जाएंगे तो थोड़ी असली तसल्ली मिलेगी। लैंड बड़ी है इनके पास तीन हज़ार आठ सौ साठ करोड़ के पास पास, और बिल्डिंग देखिए आप लगभग यहाँ पर उन्नीस हज़ार करोड़ के, उन्नीस हज़ार सात सौ पंद्रह करोड़ के आसपास। प्लांट एंड मशीनरी पड़े हैं इनके पास आठ हज़ार करोड़ के आसपास, इक्विपमेंट वगैरह और भी एसेट्स पड़ी है। अदर फिक्स एसेट्स भी पड़ी है लगभग तीन से चार हज़ार करोड़ के आसपास, लेकिन शायद यहाँ राइट ऑफ करके कहीं और ट्रांसफर कर दिया तो एक सौ आठ करोड़ के आसपास यहाँ पर दिख रही हैं। इन्वेस्टमेंट भी कर रखे हैं इसने दूसरी कंपनीज के अंदर तेरह सौ अंठानवे करोड़ के। ओके, आ जाते हैं Cash flow. Cash flow एकदम बढ़िया है, पिछले एक दो तीन चार साल से एक पॉजिटिव Cash flow है, पाँच करोड़ सत्रह चार सौ पाँच आठ सौ सड़सठ Cash flow है तो अच्छी बात मानी जाती है। ओके, नेक्स्ट आता है यहाँ पर शेयर होल्डर पैटर्न्स, तो सब कुछ सब मिल जाएंगे यहाँ पर, क्योंकि जो बड़े बड़े म्यूचुअल फंड्स वगैरह होते हैं, जो एफ आईज होते हैं, डी आईज होते हैं, वो रिस्की इन्वेस्टमेंट भी करते हैं और सेफ इन्वेस्टमेंट भी करते हैं। जब क्योंकि उन, उन वो अपना पोर्टफोलियो इस हिसाब से बनाते हैं कि सेफ भी हो रिस्क भी हो, वो अपने पोर्टफोलियो को इस हिसाब से पोर्शन में बांटते हैं। तो जितने भी सेफ इन्वेस्टमेंट होते हैं ना वो ऐसी कंपनी में आते हैं। तो यहाँ पर इन्होंने एफ आईज़ का भी मिल जाएगा लगभग छः परसेंट और डी आईज़ का भी मिल जाएगा लगभग चौदह परसेंट। इन्होंने ज़्यादा कोई चेंजेस नहीं किया है। और यहाँ पर गवर्नमेंट ये एक आई है, ये कौन सी पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन लिमिटेड ने अभी इसके अंदर एंट्री ली है। और आप प्रमोटर में देखेंगे तो आपको एक ही दिखेगा प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया यानी कि गवर्नमेंट, और पब्लिक में आप देखेंगे तो कुछ और भी है। तो आप चाहे तो यहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। अगर आपको डिविडेंड चाहिए, सेफ रखना है पैसा, ज़्यादा फ्लक्चुएशन नहीं चाहिए और लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करना है तो ऐसी कंपनी में आप पैसा लगा सकते हैं। ऐसी और भी बहुत सारी गवर्नमेंट की कंपनी है जहां पर भी आप पैसा लगा सकते हैं, वो इससे भी अच्छा आपको डिविडेंड देती है। लेकिन कमेंट जो है इस कंपनी का आया था, इसलिए मैंने इसके बारे में आपको बताया। तो आज के लिए इतना ही। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब, और उसके अलावा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि नेक्स्ट आपको और किस कंपनी के शेयर के बारे में एनालिसिस करना है, तो उसके ऊपर वीडियो ज़रूर लेके आएंगे। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye, thank you.